आज का रसीपी है स्टाफ डिडली हाँ आपने सही सुना आईए देखते हैं कैसे बनता है स्टाफ डिडली पहले हम इटली बैटर बना लेंगे आधा कप उकड़ा चावल आधा कप कच्छा चावल अब पानी मिला लेंगे अच्छे से धोग के सोख होने देंगे करीब चार घंटे आधा कप उड़िट डाल लेंगे पानी डाल कर इसे भी हम चार घंटे सोख होने देंगे अब हम इडली का बैटर बना लेते हैं ब्लेंडर जार लेंगे भीगोया हुआ उड़िट डाल डालेंगे और अच्छे से पीस लेंगे एक बरतन में ट्रांसफर कर लेंगे अब हम भीगोये हुए चावल को ब्लेंडर जार में डालेंगे थोड़ा सा पानी मिलाकर अच्छे से पीस लेंगे चावल के आटे को बरतन में डाल लेंगे नमक डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे करीब आठ घंटे तक फर्मेंट होने देंगे बैटर को अब हम स्टफिंग बना लेते हैं एक पैन लेंगे तेल डालेंगे राई या सरसो थोड़ा कटा हुआ अध्रक कटा हुआ लेसन कड़ी पत्ता हिंग बारीक कटा कोथ मिर्फ हरे मिर्च का पेस्ट मिला लेंगे सबको कच्चापन निकल गया है अब हम बॉल्ट किया हुआ मटर डालेंगे हल्दी नमक स्वाद अनुसार थोड़ा सा शक्कर इसको हम अच्छे से मिला लेंगे अब डालेंगे उबाल कर मैश किया हुआ अलू अच्छे से मसालो के साथ मिक्स करेंगे आलू अच्छे से मसालों के साथ मिX हो गया है हमारा स्टफिंग तयार हो गया है टीमर रखेंगे लो फ्लेम पर इडली प्लेट रखेंगे आधा बड़ी चमच बैटर डालेंगे स्टफिंग को छोटे बॉल्स बनाएंगे और ऐसे पैटी बनाएंगे इसे रखेंगे बैटर में और थोड़ा बैटर डाल कर कवर कर देंगे बाकी सब भी ऐसे करें ढखकर करीब आठ से दस मिनिट तक पकाएंगे लो फ्लेम पर लीजिये बन गया सौफ्ट स्टफ इल्डी जरूर ट्राइ कीजे और कमेंट में अपना अनुभव बताएं आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो जरूर करें लाइक दोस्तों को करें शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए स्वस्त रहें टेक केर बाबाई